UTTAR PRADESH विधानसभा चुनाव में अब कुछ ही महीने रह गए हैं। ऐसे में सियासी दल जोड़ तोड़ और नए समीकरण बनाने में जुट गए हैं। इसी बीच कांग्रेस पार्टी ने साफ कर दिया है कि वो इस बार प्रदेश के विधानसभा चुनाव में गठबंधन के मूड में बिल्कुल भी नहीं है। पार्टी के अंदरूनी सूत्रों की माने तो मुसलमानों को रिझाने के लिए कांग्रेस अब मदरसों में पढ़ने वाले बच्चों का सहारा लेने जा रही है। इसके लिए कांग्रेस ने प्रदेश के लगभग दो लाख मदरसों की लिस्ट भी तैयार कर ली है। इसी के साथ ही कांग्रेस ने यूपी में अपनी खोई हुई सियासी ताकत दोबारा हासिल करने की जद्दोजहद शुरू कर दी है।
मैनिफेस्टो कमेटी बनी है आदरणीय सलमान खुर्शीद साहब के नेतृत्व में। उसमें वकीलों का, शिक्षकों का, बेरोजगारों का, किसानों का, मध्यम वर्गीय परिवार के लोगों का, व्यापारियों का, सबकी समस्या सुनी जा रही है और उस रूप के अंतर्गत चाहे मदरसा शिक्षक हो, उलेमा हो, डॉक्टर्स हो, इंजीनियर हो, उसके लिए घोषणा पत्र की तैयारी चल रही है।
आपको बता दें कि राजधानी लखनऊ में प्रियंका गांधी वाड्रा अब अपनी नजदीकी रिश्तेदार शीला कौल के आवास के प्रांगण में बने बंगले में रहकर यूपी में कांग्रेस का वर्चस्व फिर कायम करेंगी।
2022 को लेकर सियासी बिगुल बज चुका है और UTTAR PRADESH में राजनीतिक पार्टी सक्रिय हो चुकी है। वहीं राष्ट्रीय पार्टी कांग्रेस की बात की जाए तो UTTAR PRADESH में बिसात बिछाने के लिए प्रियंका गांधी का लखनऊ में आना बहुत ही ज़्यादा अनिवार्य हो चुका है। 2020 में ये घर आवंटित हुआ है प्रियंका गांधी के लिए। ये घर शीला कौल का है, जो कि पूर्व राज्यपाल और कांग्रेस की वरिष्ठ नेता हैं, उनका घर है ये। और इसको रेनोवेट कराने की बात की जा रही थी कि यहाँ पर प्रियंका गांधी आकर सियासी बिसात को बैठाएंगी और यहीं से कांग्रेस की जो ग्राफ है UTTAR PRADESH में उसको बढ़ाया जाएगा। इसी क्रम में प्रियंका गांधी को आना था, पर कोरोना काल के चलते काफ़ी लेट हो गया और काम भी अभी तक नहीं शुरू हुआ है, रेनोवेशन अभी शुरू नहीं हुआ है। उम्मीद जताई जा रही है कि जल्द ही प्रियंका गांधी लखनऊ में आकर राजनीतिक दलों में हलचल पैदा करेंगी। और आपको बता दें कि कांग्रेस का ग्राफ अभी सात परसेंट के करीब है, जिसको बढ़ाने के लिए प्रियंका गांधी को आना पड़ेगा। वहीं ट्विटर के माध्यम से और कार्यकर्ताओं के माध्यम से एक वर्ग को टारगेट करने के लिए प्रियंका गांधी और पूरी टीम ने जद्दोजहद जारी कर दी है। कांग्रेस की माने तो कांग्रेस ने कई वर्गों को अपनी लिस्ट में रखा है, पर अहमियत एक खास वर्ग को दी है, अल्पसंख्यक वर्ग को, जिसके लिए पूरी तरीके से मेहनत शुरू हो गई है। अब देखने वाली बात होगी कि सियासी घटनाक्रम में तेजी लाने के लिए क्या प्रियंका जल्द ही लखनऊ आ सकती हैं, क्योंकि 2020 के चुनाव में अब ज़्यादा समय नहीं बचा है। कैमरामैन रघु के साथ शिवम श्रीवास्तव, The Bharat TV, लखनऊ।